Hello student, good evening to all of you. Welcome to my YouTube channel BSc Bio Wallah. तो बच्चों, हम आज आपके लिए लेकर आए हैं dna Supercoiling. देखते हैं हम लोग इस टॉपिक में dna Supercoiling क्या है। लास्ट लेक्चर में आप लोगों ने देखा था types of DNA and types of RNA. अच्छा, आप बताइए जो जनरल टाइप ऑफ डीएनए है वो क्या है? राइट हैंडेड है ना, और जो है कि बी डीएनए। और जी जी common type, most common type of DNA क्या है? B DNA. तो बी डीएनए को ध्यान में रखते हुए हम लोग dna Supercoiling पढ़ेंगे। ओके, अच्छा क्वाइलिंग मतलब क्या है? डीएनए के थ्रेड क्वाइल है ना, क्वाइल है ना। अब supercoiling मतलब क्या है? अगर डीएनए का थ्रेड सुपर मतलब एक्स्ट्रा, क्वाइल मतलब और, और क्वाइल हो जाए या फिर कम क्वाइल हो जाए। क्वाइल तो है। अच्छा, हम लोग इसको क्वाइलिंग क्यों नहीं बोलें? क्योंकि डीएनए का क्वाइल तो पहले से ही क्वाइल्ड है ना, डीएनए स्ट्रक्चर जो है पहले से वो क्वाइल्ड है ना, पहले जो डीएनए हमारा बी डीएनए है ये पहले से ही क्वाइल्ड है ना, तो इसलिए इसको supercoiling बोले, मतलब क्वाइल के बाद क्वाइलिंग या फिर क्वाइल के बाद क्वाइलिंग हो रही ना ये। फिर जैसे मान लीजिए इतना, इसमें इतना क्वाइल है, यही डीएनए ढेर सारी इसमें क्वाइलिंग हो जाए। ओके, इसी को बोलेंगे हम लोग supercoiling of DNA. Okay, तो B DNA most common type of DNA आपको पता होगा। जो बी डीएनए है उसका जो वन हेलिक्स है उसका कितना लेंथ है बताइए? 34 एंगस्ट्राम। और इसका डायमीटर कितना है? 20 एंगस्ट्राम। और वन टर्न के बीच जो कितने बेस पेयर हैं? 10 बेस पेयर हैं। और दो बेस पेयर के बीच की दूरी 3.4 एंगस्ट्राम। ये सब डाटा आपको याद है ना? तो आइए देखते हैं हम लोग dna Supercoiling. आप लोग हेडिंग देंगे dna Supercoiling. ओके, इसकी देखिए डिफिनीशन देखिए। A form of DNA in which the double helix is further twisted out about itself forming a tightly coiled structure. ये क्या है? डीएनए का एक, जैसे एक डीएनए है, supercoiling में क्या होगा? ये डीएनए फर्दर और क्वाइल्ड हो जाएगा, ठीक, और क्वाइल्ड हो गया यह डीएनए, मच क्वाइलिंग हो जाए, यही हो गई supercoiling. यही है डीएनए की supercoiling. समझ में आ गया? ये क्या है? A form of DNA in which the double helix is further twisted. Double helix है ही, वो और भी ट्विस्टेड हो जाता है। About itself forming a tightly coiled structure, और ये अधिक क्वाइल्ड होके और अधिक ट्विस्ट होके एकदम क्वाइल्ड स्ट्रक्चर बनाता है। यही है dna Supercoiling. समझ में आया डेफिनेशन? dna Supercoiling क्या है? dna Supercoiling है कि डीएनए क्वाइल्ड तो है ही, ये डीएनए मान लीजिए क्वाइल्ड है, ये और क्वाइल्ड हो जाएगा। ओके, यही है dna Supercoiling. समझ में आया?
अब देखिए एक अगली डिफिनीशन, हमने दो डिफिनीशन लिखी है। देखिए DNA supercoiling refers to the over over under, ये आप समझिएगा over over under winding of a DNA strand and is an expression of the strand and that strand. इसको देखिए आप लोग, इसमें बताया गया है DNA supercoiling refers to the over over under winding of a DNA strand and is expression on the of the strand on other strand. जैसे मान लीजिए ये एक ओरिजिनल फॉर्म ऑफ डीएनए है ना, ओरिजिनल फॉर्म ऑफ डीएनए फिर से बना देते हैं। जैसे मान लीजिए ये ओरिजिनल फॉर्म ऑफ डीएनए, तो dna Supercoiling में दो केसेस हो सकती हैं, या फिर ये डीएनए मच क्वाइल्ड हो जाए और अधिक इसमें क्वाइलिंग हो जाए, ऐसे मान लीजिए इसमें और अधिक क्वाइलिंग हो जा रही है ना, और अधिक क्वाइलिंग होगी नहीं, या फिर ये जो क्वाइल्ड है ये कम अंडर क्वाइल्ड हो जाए, अंडर क्वाइल्ड मतलब इसमें कम क्वाइलिंग हो जाए, तो यही है super coiling. देख रहे हैं ये मच क्वाइल्ड है, ये अंडर क्वाइल्ड है, तो यही है dna Supercoiling. क्या है DNA supercoiling refers to over, over ये अधिक वाला, ये देखे थे ना आप लोग, और क्वाइल्ड हो जाए, ओवर अंडर जो कम वाला बनाए थे under coil, under winding, winding मतलब एक दूसरे से जुड़ना, ऑफ ए डीएनए स्ट्रैंड, एक डीएनए स्ट्रैंड का, and is an expression of the strand and that strand. अच्छा, आपको dna Supercoiling समझ में आ गया? dna Supercoiling क्या है? जैसे ये आपका एक कॉमन डीएनए है, ये डीएनए आपका है, इसमें इतनी क्वाइलिंग है, अगर ये डीएनए मच क्वाइल्ड हो जाए या फिर ये डीएनए लेस क्वाइल्ड हो जाए, यही है dna Supercoiling. समझ में आ गया dna Supercoiling? और एक चीज, dna Supercoiling जानते हैं हमेशा सर्कुलर डीएनए में ही होता है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। जो dna Supercoiling होगा सर्कुलर डीएनए में ही होगा। यहाँ हमने एक dna Supercoiling को दिखाया है। मान लीजिए ये आपका रिलैक्स डीएनए है, ठीक, ये रिलैक्स डीएनए है, डीएनए में ओवर बाइंडिंग हो गया, देखिए इसमें ओवर बाइंडिंग हो गया तो इसमें ढेर सारी क्वाइलिंग हो गई, देख रहे हैं पहले थोड़ी क्वाइलिंग थी, ये पहले इतनी ही क्वाइलिंग थी, अब इसमें बहुत ढेर सारा क्वाइलिंग हो गई, और अंडर बाइंडिंग में इसमें क्वाइल कम हो गए। ओके, यही है हमारा डीएनए, यही है आपका dna Supercoiling. हमने ओवर बाइंडिंग का डिफिनीशन लिखा है। In over binding stage DNA है मोर हेलिकल टर्न। ओवर बाइंडिंग में आप देख रहे हैं डीएनए के पास मोर हेलिकल टर्न हो गए कि नहीं, देखिए इतने ढेर सारे हेलिकल टर्न हो गए। और जो अंडर बाइंडिंग स्टेज है उनमें डीएनए में लेस हेलिकल टर्न हो जाएगा। यहाँ पे हमने अंडर बाइंडिंग स्टेज के बारे में लिखा है। Under binding stage, in under bind bound state of DNA, DNA has fewer helix, उसमें कम हेलिक्स हो जाएंगे।
यहाँ पे एक ओरिजिनल फॉर्म ऑफ डीएनए को बताया है। Most common double helical structure found in nature is B DNA. Most commonly पाया जाने वाला डीएनए क्या है? B DNA. In which the double helix is right handed, जिसमें डबल हेलिक्स का क्या है? Right handed, with about ten to ten point five base pair per turn, जिसमें दस से साढ़े दस, इसमें साढ़े दस दिया गया है लेकिन जनरली लोग दस ही मेजर, मेजर करते हैं। Ten to, uh, ten point five base pair per turn में होते हैं, एक टर्न में दस से साढ़े दस बेस पेयर होते हैं। अब देखिए, अच्छा आपको क्वाइलिंग समझ में आ गई, क्वाइलिंग समझ में आ गई ना? डीएनए का ज़्यादा क्वाइल्ड होना या फिर कम क्वाइल्ड होना ही क्या है? DNA supercoiling. अब आप बताते हैं आप लोग टाइप्स ऑफ क्वाइलिंग, डीएनए की क्वाइलिंग कितने टाइप की हो सकती है, ठीक है। पहला है निगेटिव supercoiling और दूसरा है पॉजिटिव supercoiling. तो जो supercoiling ऑफ डीएनए है वो दो टाइप से हो सकती है, नेगेटिव supercoiling और पॉजिटिव supercoiling. आपको पहले बता दें, निगेटिव supercoiling का मतलब जो हेलिक्स टर्न है वो कम हो जाएँगे, ठीक है, और पॉजिटिव supercoiling का मतलब हेलिक्स टर्न ज़्यादा हो जाएँगे, ठीक, यही मेन डिफरेंस है। निगेटिव supercoiling में आप जानते हैं DNA is twisted about an axis in direction opposite to right handed. जैसे मान लीजिए ये डीएनए एक राइट हैंडेड है, ये इसके अपोजिट डायरेक्शन में ट्विस्ट करता है, ठीक है, अपोजिट डायरेक्शन में। और जो पॉजिटिव supercoiling होती है उसमें डीएनए राइट डायरेक्शन में ट्विस्टिंग होती है, ठीक, ये तो सेम हो गया। तो जो निगेटिव supercoiling है जानते हैं उसमें DNA, uh, DNA is twisted about an axis in direction opposite to the right hand of double helix. जो right handed double helix DNA है उसके अपोजिट डायरेक्शन में ये होता है ट्विस्टिंग। तो क्या होता है, डीएनए में जो हेलिक्स है कम हो जाता है, ठीक है, that is left handed twisted. ये क्या करता है, it causes decrease in number of helix around another. अच्छा, आप लोग पॉजिटिव supercoiling देख लीजिए, फिर दोनों टैली करते हैं। देखिए, twisting of super coil are in same direction, जैसे मतलब समझ रहे हैं आप लोग, ये मतलब एक डीएनए है, पॉजिटिव में क्या होगा, इसी डायरेक्शन में और ज्यादा ट्विस्टिंग हो जाएगी ना, इसी डायरेक्शन में ट्विस्टिंग और ट्विस्टिंग हो गई। और लेकिन लेफ्ट हैंड में क्या होगा, ये देखिए इस डायरेक्शन में कॉइलिंग है ना, ये इसी का विपरीत कॉइलिंग हो जाती है, इसमें डबल हेलिक्स जो है टर्न वो कम हो जाते हैं, ठीक है। Twisting of super coiling in same direction, उसी डायरेक्शन में होगा। जैसे आप एक रस्सी को लीजिए, अगर उसी डायरेक्शन में आप ऐंठ रहे हैं तो वहाँ पे ऐंठन कम, रस्सी में वो ऐंठन जो होगा और ज़्यादा बढ़ जाएगी, लेकिन उल्टे डायरेक्शन में जब करेंगे तो ऐंठन खुलने लगेगा, वही इसमें किया गया है। पॉजिटिव में आप रस्सी के डायरेक्शन की दिशा में ही उसको क्वाइल करेंगे और निगेटिव में उसको डायरेक्शन के विपरीत करेंगे, ताकि अगर आपको रस्सी खोलना हो तो आप विपरीत दिशा में करते हैं ना, ताकि उसका जो ऐंठन हो खुल जाए। लेकिन और, अ, पॉजिटिव वाले में ऐंठन चढ़ाते हैं, यही है पॉजिटिव और निगेटिव supercoiling. ओके, आप लोग समझ गए ना। Twisting of super coiling are in same direction, same direction में हम लोग रस्सी, वैसे डीएनए भी तो डबल हेलिक्स है, डीएनए में भी दो दो थ्रेड होते हैं, उस तरह रस्सी में भी दो होता है। दोनों को सेम डायरेक्शन में अगर आप ट्विस्ट करेंगे तो उसमें ऐठन चढ़ेगी, मतलब हेलिक्स का टर्न बढ़ रहा है। अगर विपरीत डायरेक्शन में करेंगे तो ऐठन खुलेगी, वही इसमें बोला गया है। As that of the double helix that is right handed, इसमें राइट हैंडेड की करेंगे आप। So there is increase in the number of turn in one helix around the other. यहाँ पे आपको एक फिगर दिखाया गया है। ये मान लीजिए आपका रिलैक्स डीएनए है, अगर पॉजिटिव super coiling आप करेंगे, देखिए ये पॉजिटिव super coiling है, देखिए उसी के डायरेक्शन में हो रहा है कॉइलिंग, ठीक है। और देखिए निगेटिव super coiling आप देख रहे हैं, ये देखिए इसका देखिए इस तरह कॉइलिंग है, देख रहे हैं ये पॉजिटिव और ये इस तरह है। इतना ध्यान दीजिए आप लोग, ये देखिए इस तरह है ना और ये इस तरह है, है कि नहीं, उल्टा हुआ कि नहीं। अगर आप यस मिलाएंगे तो ये इस तरह यस है और ये यस है, ये पॉजिटिव super coiling है मतलब राइट हैंडेड है और ये निगेटिव लेफ्ट हैंडेड है। इसमें क्या होगा, इस पॉजिटिव super coiling में हेलिक्स टर्न बढ़ रही है ना, और बढ़ेगा, फिर ये आगे जाके और बढ़ेगा, और लेकिन ये क्या है, हेलिक्स टर्न खुल रही है, ठीक। यही है आपका पॉजिटिव super coiling और निगेटिव super coiling. अब function of super coiling, super coiling क्यों हो रही है? जीनोम पैकेजिंग में dna Supercoiling का बहुत ही हेल्प है। जीन एक्सप्रेशन में, जीन एक्सप्रेशन में अगर किसी जीन को आप, किसी जीन का आपको प्रो, प्रोटीन बनाना है तो अगर ये एमआरएनए बनेगा तो डीएनए खुलेगा तभी ना एमआरएनए बनेगा, तो निगेटिव super coiling होगी, ये डीएनए खुल जाएगा। आपको थर्ड सेमेस्टर वगैरह में पढ़ाया गया है DNA replication, protein synthesis, transcription, translation वगैरह, उसमें डीएनए का ये सुपर कॉइल्ड है इसको खोला जाता है, ठीक। तो जीन एक्सप्रेशन में और देखिए डीएनए या आरएनए सिंथेसिस में ये dna Supercoiling का रोल है, ओके। यहाँ डीएनए कॉइल को खोला जाता है। और जो ये टोपो आइसोमेरेज एंजाइम है वो जानते हैं, the this enzyme regulate over binding या फिर अंडर बाइंडिंग ऑफ डीएनए। ये डीएनए के डबल हेलिक्स को जो हाइड्रोजन बॉन्ड है ये ब्रेक करके डीएनए का अंडर बाइंडिंग करता है या फिर ओवर बाइंडिंग भी, दोनों काम करता है ये टोपो आइसोमेरेज एंजाइम। ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक छोटा सा नोट है, super coiling must be removed when DNA replication takes place, super coiling can affect gene transcription. देखिए जब डीएनए रिप्लिकेशन होता है, डीएनए रिप्लिकेशन मतलब क्या है, एक डीएनए से दूसरे डीएनए का बनना। तो जब डीएनए यहाँ पे बनेगा डीएनए तो ये इसका कॉइल को खोला जाएगा, इस सुपर कॉइल को खोला जाएगा ना, तभी यहाँ पे एक डीएनए बनेगा, ठीक है। और इस dna Supercoiling का जीन ट्रांसक्रिप्शन में भी रोल है, ओके बच्चा। तो that's all about DNA supercoiling. अगर आपको अच्छे समझ में आ गया तो आप लाइक कर दीजिए और हाँ अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करिए। और dna Supercoiling आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको तैयार रखिएगा। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।